अब लॉंग का नाम याद आया तो आपको बताता हूँ, यह इतनी बढ़िया चीज है, यह तो कई बार कफ की हर बीमारी में कामाती है, लॉंग को आप जानते हैं, लेकिन एक बीमारी में मैंने इसका बहुत उप्योग किया है, और इतने बढ़िया परिणामे आप सबको बत और एक लॉंग का तेल भी आता है, बजार में, तो एक बूंद लॉंग का तेल एक चमच गरम पानी में डालके रोज पिये, तो इतने शुक्राओं बंगते हैं बीर में, हमें कई बार चमच खार लगता है, ऐसे कई पुरुष जिनके दर्दस साल से शारी के बाद बच्च हाँ, मतलब यह है, नपुन सकता की सबसे अच्छी दवा है, यह लॉंग, बहुत बढ़ी आए यह लॉंग, कफ में, खासी में कई अब यह कामा थी, बुखार में भी कामा थी, और एक यह दवाएं ऐसी बताता हूं, जैसे यह लॉंग है ना, ऐसी एक और दवा है अपने यह लॉंग है, वो भी नपुन सकता को ठीक करते हैं, चूना, यह पाम में जो हम चूना खाते हैं ना, यह चूना गेहूं के दाले के बराबर, दही में मिलाके किसी को भी खिलाओ, वीरी में शुक्राओं बहुत बनते हैं, और गन्वे के रस में खिलाओगे तो और का परिणाम है इसका, चूना गेहूं के दाले के बराबर, गन्वे करस आदा गिलास, बहुत अच्छी दवाएं, माताओं भी इसको प्ले सकती हैं, जिन माताओं के शरीर में अंडे नहीं बनते, ओविलेशन का प्राब्लम है, उवम का प्राब्लम है, उनको चूना खिला, गन्य के रस में बहुत बढ़ियाद हो है।